नहीं है अभिशेक संग निम्रित का इश्किया, बातों बातों में दसवी एक्ट्रिस ने उठाया सत्से परदा, जूनियर बच्चन संग अफैर की खबरों के बीच मिस कॉर ने क्लियर किया अपना रिलेशन्शिप स्टेटस, जी हां जिन खबरों ने बीते नाजाने कितने दुनों से चर्चा का बाजार गर्म किया हुआ था, कि बच्चन फैमिली के कलोते बेटे अभिशेक बच्चन अपनी पूर मिस्वर्ड वाइफ एश्वर राय को अपनी को एक्ट्रिस निम्रित कौर के लिए दोका दे रहे थे, तो अब इन खबरों को सिरे से नकारते जहां एक दिन पहले ही इन सब खबरों के वीच निम्रित ने सीटाडल हनी बनी की प्रीमियन नाइट में पहुँच कर अपनी फॉस्ट पब्लिक अपीरेंस दी थी और रेड होट डीवा बन कर सबकी अटेंशन को खूब ग्रैब किया था, तो अब निम्रित का ये स्टेट पर जाती हैं, तो ऐसे में वे सिंगल लड़कों को क्या टब्स देना चाहती हैं, तब एक्ट्रिस ने जवाब देते हुए कहा था, कि आपको गूमना चाहिए और मज़े करने चाहिए, किसी भी मौके को मिस नहीं करना चाहिए, अब एक्ट्रिस के इस बयान से ये तो साफ हो गया कि वे फिलाल सिंगल हैं, और किसी को भी डेटनी कर रही है, और इस बयान से कुछ ना होने का कन्फरमेशन भी मिल गया है, आपको बता दे कि बीटे काफी समय से इन खबरों ने भी टाउन में शोर मचाया हुआ है, कि निमृत कौर अपने से उमर में 6 साल बड़े अ निमृत अभिशेक को लेकर ये दावा तक किया गया, कि एक्ट्रिस अभिशेक एश्वर्या की शादी में वो बन कर आई, और उनके बीच में दरार पैदा कर दी, हलाकि अब निमृत के इस बयान से ये सबी दावे जूटे साबित हो गया है, क्योंकि निमृत के मिताबिक वो तो सिंगल है, वही दूसरी ओर इस पूरे विवाद पर अब बच्चन परिवार का रियक्शन भी सामने आ गया है, बच्चन खांदान के करीबी ने एक इंटर्व्यू में रूमर्स पर बच्चन फैमिली का क्या रियक्शन है, वो रिवील कर दिया, इस शक्स का कहना है कि अबवाहों में कोई सच्चाई नहीं है, बच्चन परिवार के बेहत करीबी ने इन अबवाहों को बकवास बता दिया, इस सोर्स की माने तो अबिशेक बच्चन अनिम्रित कौर के अफैर के अबवाहों में कोई भी सच्चाई नहीं है, सूत्र का ये भी दावा है कि और ज्यादा नुकसान पहुचाए सकती हैं इंटर्व्यू में क्लोस फ्रेंड ने ये भी खुलासा कर दिया किन खपरों से बच्चिन फैमिली बेहत गुस्से में है और ये पता लगाने के कोशिश कर रही है कि ये सब घटिया रूमर्स कहां से शुरू हुए जिसके बाद वे सही लीगल एक्शन भी लेंगे वला आपका इस पर क्या कहना है दू कॉमेंट बिलो और फालो वेचिट फार मोर वीडियोस